एक नारा पूरे देश में आजकल सुनाई देता है कि जो सरकार वीक है उसका सारा पेपर लीक है वार रुकवा दी पापा यह कहकर देश में जूट का प्रोपगंडा करने वाले एक पेपर लीक नहीं रुकवा पा रहे हैं हमारे देश में पेपर लीक मुक्त परीक्षा कब होगी इसकी जरूरत इसलिए कि उच्छ में एक बार फिर से पेपर लीक हो गया यह हमारे नौजमान जानते हैं कि यह पेपर लीक पहली बार नहीं हुआ है यह सरकार जान बूज करके पेपर लीक करती है ये लीग करने वाली सरकार है और इसलिए लीग करती है क्योंकि हमारे नौजमान को नौखरी और रोजगा नहीं देना चाहती है मेरा ना NTA से एक डायरेक्ट क्वेस्चन है या तो आप अपनी इंफॉर्मिशन बुलेटिन में क्लियर कट कह दीजिए कि सिर्फ करोडपती और नेता और पैसे वाले बच्चों को ही आप एड्मिशन देंगे परिक्षा के मामले में गिरफतार चार आरूपियों का कबूल नामा या पर सामने आया है कि परिक्षा से पहले प्रशन पत्र मिला था इन्हें एक दिन पहले ही रात में कर पाई जिस देश में सव में से 85 नौजवानों की बेरोजगारी के आकड़े सामने आने लगे जिस देश में नौजवान सक्षित हो करके डिग्रियां ले करके बेरोजगार घुमते हुए नजर आएं उस देश में नेताओं के चुनावी मुद्दे रोजगार की बजाए हिंदो मुसल्मान बनने लगे उस देश में अगर रोजगार या परिक्षा सक्षा पर चर्चा हो तो वो चर्चा ऐसी होनी चाहिए कि आज इस देश में नौजवानों का भविश कहां बचा हुआ है अगर सालों साल उन्होंने किसी इम्तिहान की तैयारी में लगाए घरवालों ने अपने जगे जमीन भी रख करके लोगों को पढ़ाया तो जो पढ़ें लिखें नौजवान हैं वो जब परिक्षा देने गए और पेपर लीख हो गया तो यह कितनी बड़ी त्रासदी है इस देश के नौजवानों और उनकी परिवार के लोगों के लिए इस पर इस देश की राजनीती अगर नहीं गर्माएगी तो फिर इसी राजनीती का हूं क्या करेंगी अज तुबर जब मैं बैठा अपना कुछ काम कर रहा था उसी समय मेरे पास गौालियर से एक बच्चा जिसका नाम उसने बताया विने कुश्वाहा मैं नाम इसलिए बताना चाहता हूं क्योंकि शायद आप नाम से तो जान नहीं पाएंगे लेकिन उसके नाम के पहले एक्षर को बदल करके मैं आपको यह कहना जा रहा हूं कि मेरे पास अन्नो नंबर से कई बार उसका फोन आया और जब मैंने वो फोन उठाया तो सामने से उने की आवाज देया बोलड़का लंबे वक्त से मुझे देखता सुनता और पढ़ता रहा है मैंने उससे पूछा कि क्या हुआ तो उसने कहा कि सर मैं मचदूरी करके एक मुबाइल की दुकान है जस पर काम करके पढ़ाई करता हूं मेरे घर में कोई नौकरी वाला है और विने ने आगे बताया कि मैंने बहुत मेहनत करके अपने दिन भर की नौकरी के बाद पढ़ने का वक्त निकाला और पॉलिटिकल साइंस से नेट की परिच्छा की तयारी की है कोचिंग नहीं गया मैं क्योंकि मेरे पास लाखों रुपए फीज दे करके कोचिंग करने की भी सहुलियत नहीं थी बहुत मेहनत करके रात रात बर जाक करके मैंने जिस नेट की परिच्छा को तयारी की ताकि अगर जैरफ हो जाएगा मुझे फेलोशिप मिलने लगेगी तो मैं पढ़ाई भी कर लूँगा और अपने घर को भी समाल लूँगा और जब मैं परिच्छा दे करके नेट की लोटा जैसके लिए मंत्राले कह रहा है कि वो परिच्छा काम्याबी से हो गई और परिच्छा दे करके जब घर लोटा तो मैंने मिलाया कि मेरे 94 फीजदी सवाल पही थे और मैं इस बात की खुशी अपने घर वालों से साजा किया मैंने अपनी मां को बताया कि मां हो सकता है हमारे बोरे दिन कट गएं कट जाएं और मेरे परिच्छा में अगर मैं पास हो गया तो मैं सब कुछ ठीक कर लूगा और अगले दिन उस बच्चे ने जब देखा कि वो नेट का एक्जाम भी यूजी सी नेट का एक्जाम कैंसल कर दिया गया है क्योंकि इस देश के सक्षा मंत्राले को इस बात का संदे है कि उस परिच्छा में भी धाधली होई होगी और वो रोने में लगा कि मुझे लगता है कि अब मेरे पास जीने का कोई आथार नहीं बचा मेरे पास कोई चारा नहीं था कि मैं उसे कैसे समालू, मैंने अपने जूठे, शब्नों और वाक्यों से उसे ताहरा देने की कोशिश की, कि एक इमतिहान जंदगी से बड़ा नहीं हो सकता। जब जिन्दगी अमतिहान ले रही हो तो इमतिहानों से डरा घबरा घबराया और भागा नहीं जा सकता और और मैंने बहुत हिम्मत देखके उसके वादा लिया कि वह अगली बार फिर परिक्षा के तैयारी करके एक्जाम देगा क्योंकि इस परिक्षा के पेपर लीग में उ इस देश के लाखों नौजवानों को आप इस भाशण से इस भाशा से समझाने में कामयाब हो सकते हैं कि कोई बात नहीं एक पेपर लीख हो गया है तो उससे क्या हुआ अगले पेपर की तैयारी करो और क्या इस तरह की लच्छेदार भाशा से कोई नौजवान समल जाएगा क्या को नौजवान अपने घर पर यही बताएगा कि इस भाशर से पेपर लीख हो गया है मुझे इलहबाद रहने के लिए लखनव रहने के लिए कोटा दिल्ली रहने के लिए जो आप महीने के 10-15,000 रुपए भेजते हैं वो अगले एक साल और भेजिये क्योंकि इस भाश का पेपर लीख हो गया है और अगली बार फिर पता नहीं कब रिच्छा होगी और फिर मपर रिच्छा दे कर क्यों सकता है अपने और आपके सपनों को पूरा कर सकते हैं क्या उसके घर वाले इस बात के लिए तयार होंगे और अगर नहीं तो क्यों और इसका दोशी कौन है और इस बात के बाद इस दूसरी कहानी आती है, एक कहानी पटना के चार लोगों के द्वारा कि मेरे पास मेरे रिष्टदार का पोन आता है कोटा से कि हाँ ये नीद का पेपर मुझे मिल गया है, तुम आओ, तुम्हें पेपर मिल जाएगा, एक रात परिक्षा के एक रात प रैठा तो देखा हूब हूब वही पेपर है नीद जैसे परिच्छा के ऊपर भी कई तरह के आरोप लगने शुरूर दोशी कौन एक स्कूल वाला एक परिच्छा सेंडर वाला या उस कहानी का क्यरदार जिसको यह पता चला कि वो एक अपने दोस्त के पास पहुंचता है और क्लाइंट हैं 30 से 32 रुपए हम दोनों इसके जरीए क्लाइंट के लेंगे पेपर देंगे वो अधर अपने सपनों को पूरा करेंगे और हम इधर लाखों रुपए का बिजनेस प्यापार करके इस पैसे को जहां जहां पटना होगा बाटेंगे और उसके बाद अगले किसी चुनाव की तैयारी में इस पैसे के खर्चे का हिसाब करेंगे क्या यह कहानिया सद्यों पुराने भारत की हैं नहीं साथ यह जून 2024 के कहानिया हैं कि जो सरकार वीक है उसके सारे पेपर लीक हैं और इसलिए आज पूरे देश में जनता के बीचे का क्रोश है देश भर में आंदोलन हो रहे है जभार लाला रुब्ष्र विद्याले के चात्र संग ने सिक्षा मंत्रा लेकि सामने अंदोलन किया समाजवाधी पार्टी के चात्रोंने कॉंग्रेस पार्टी की यूथ विंग ने और तमाम सामाजी कार्यकरताओं ने लखनव से लेकर दिल्ले तक लगादार अंदोलन किया पटना से लेकर राजस्तान तक मध्यप्रदेश लेकर के महराज तक हर जगत देरे-देरे नौजवानों में एक आक्रोश पैदा हो रहा है क्याकिर हम किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं एक सरकार अगर एक इमतिहान अच्छे से नहीं करा पाती तो यह हमारी मेरिट का इमतिहान कहां हुआ हमारे सपनों में यह जो कुर्वानी हो रही है महीने साल इसमें केवलीस ले जाया हो रहे हैं क्योंकि जिस परिच्छा की तैयारी करके हम आज यहां बैठे उस परिच्छा को दे करके जब घर लोटते हैं तो पेपर लीग हो गया इसका दोशी कौन है आखिर क्या वज़ा है कि उत्तरप्रदेश के लिए एक सोचल मेडिया पर पन्ना वाइरल हो रहा है यहां ज्राया प्रटाल आप लिए करें 2017 का साई पेपढ़ लीग0989ạn का लॉऌर सब्डिनेटलिग09 eta लिए यूपी पई सीएल पेपर लीग 2019ола में पुलिस पेपर ली 2021 में T.E.T. पेपर ली, 2021 में भौतिक विज्ञान, बोर्ड अंग्रेजी के पेपर ली, कई जिलो में एक साथ, 2022 में लेखपाल का पेपर ली, अगर और आगे बढ़ेंगे, तो पता चलेगा कि 2024 की बात करें, तो उत्तर प्रदेश में भरतियां रद हुई, तारीक और साल है 17 18 फरवरी 2024, कौश्टेबल भरती परिक्षा, परिक्षा रद, 11 फरवरी 2024, आरो, ए आरो के 334 पद मुपर परिक्षा, नतीजा, आंतरीक जारी, सब कुछ अधर में लड़का हुआ, यूपी बोर्ड परिक्षा 2022, इंटर्मीडियेट की पेपर लीक होने का संदे, परिक्षा परिक्षा रद, नवंबर 2021 में यूपी पीटी परिक्षा रद, और उसके बाद 1718 के आंकड़े आपके सामने लगातार दस्तक दे रहें, और इसलिए अखबारों में कत्रन नहीं लगने लगी, और ये हीडिंग लगने लगी, कि पेपर लीक, सिस्टम वीक, एक साथ उत्त परिक्षा प्रदेश के 24 जिलों में यूपी बोर्ड की परिक्षा के पेपर कैंसल हुए, क्योंकि वहाँ पेपर लीक कर दिया गया, और इस तरह से लगाता, 2000 इतने तो लव लेटर लीक नहीं होते, जितने पेपर लीक होते, और उत्तर प्रदेश में ही लगातार, 2017 से 2021 त प्राइमरी सिक्षक भरती से लेकर के ग्राम विकाल सदिकारी और यूपी आरक्षे से लेकर के ट्यूबेल ऑपरेटर और लोवर ऑपरेटर के परचे लीक, कहा है वो परचे लीक का पुरसश्टा, क्या आपको इस देश के हकीकत नहीं पता, कि इस देश में एक परिक्षा को एक ही अंक मिल गया एक ही इंस्टिट्यूट के कई विद्ध्यार्थियों को एक ही अंक मिल गया और बाद में सिक्षा मंत्री शबत लेने के बाद अपने सयोगी के साथ के बोलते पाए गए कोई पर लिख नहीं हुआ इस देश में जैसे मैं हिंदू-मुसल्मान नहीं करत मैंने कभी कपड़ों से देखकर पैचांनी की बात नहीं कि हमने कभी भ्रष्टाचार किया ही नहीं हमारी पार्टी में परिवारवात है ही नहीं इस तरह कि जुम्ले जैसे राजनीत में बोल दिये जाते है वैसे हिग्षा मंत्री ने ये बयान देदिया कि नई-स- además कब हमारे कोई पिपर लीक नहीं हुआ इसका कोई सबूत नहीं आये चंद घंटों बार परिक्षा कैंसिल हो गई नहीं है सक्षा मंत्रा ले क्या वापस लौड कर आए अपनी गल्दी की मापी मांग दे कि अप्षा मंत्री ने इस बात की मापी मांगी कि हाँ हमने गलत बयान या धूरा बयान दे दिया था हम दोशी हैं इस देश के नौजवानों के भविश से खेलवार करने वाले साजिश के वज़े से लेकिन नहीं हुआ मजबूरी में छात्रों नौजवान सड़कों पर उतर रहे हैं चल चलाती धूप के बीच इस काम इस गमगर्मी की तपन के बीच अपने सपनों के उजाड़े जाने का दर्द लेकर पेछली बार उत्तर प्रदेश में विनोध पाल नाम का एक लड़का नाम की बजाए इस कहानी पर गौर करिएगा कि जब वो पेपर दे करके लोट रहा था पूरे रास्ते वो जोड़ता रहा कि इस पेपर में मैंने इतने नंबर का कुश्चन कर लिया है मेरे उत्तर सही है हो सकता है मेरा ये पेपर क्लियर हो जाए मुझे नौकरी मिल और दिल में जितने भी दर्द रहे होंगे शायद वो उनकी तरफ सोच रहा होगा बीमार मा का इलाज करवाना हो छोटे भाई बहनों की कलम किताब का खर्चा देना हो पिता की मजदूरी मेहनत में मदद कर देनी हो खेती बारी में दो-चार रुपए की खाद यूरिया और अच्छे से दल जाए ताकि फसल इतनी पैदा हो कि साल बर खाना मिल पते ऐसे जाने कितने छोटे-छोटे सपने इस देश के हर नौजवान के दल में होते उसके दिल में अपना सपना होता है कि मैंने जिस पर इच् सब्सक्राइब को दुरुस्त कर लूंगा या कर लूंगी और अपने पैर पर खड़े हो करके हम एक बहतर दुनिया का खाप देखेंगे यह फेहरिस्त पर फेहरिस्त कि इस बात क्यों इशारा कर रही है कि आपने कैसी सरकार चुन लिए जो इंतेहां तक नहीं धंसे करा प कर रहे हैं कि अगर वैकिंसी आने लगे तो हमारा इंतेहान हो जाए तो हमें रोजगार बिल जाए क्योंकि हमने उसके लिए जो इलिजिबल्टी क्राइटेरिया है उसे फुल्फिल कर रखा है प्राइमरी के सरक्षक बनने के विद्यार्थी अब अभिहर्थी बन करके सार हो जाए और ऐसा इंत्यान नहों जिसके लिए सिक्षा मंत्राले के अधिकारी आकर कहें कि यूजी सी नेट का एक्जाम रद किया जाता है क्योंकि हमें इंपुट मिला है हमारे इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट के तरह के तरफ से कि कुछ ऐसा घपला हो सकता है कि पेपर लीक हो गया और विद्यारतियों के हित में नहीं इसलिए हम यूजी सी और नेट का एक्जाम रद करते हैं एक अधिकारी बड़े आसानी से आकर एक घोशना कर देता है अपने मंत्री के ये कहने के बाद कोई पेपर लीक नहीं हुआ कोई सबोत इसके नहीं है वो अधिकार लाखों लाख रुपए किसी विद्यारती ने कोचिंग पढ़ने के लिए दिया धजारों रुपए हर महीने के खर्च कहते हैं जेब कार्ट के कोई गरीब कमजोर मजलूम परिवार के लोग अपने बेटा या बेटी को पढ़ने के लिए भेजते होंगे तो लगातार एक क बाद एक पेपर का लीख होना क्या कई लोगों के परिवार को उजाडने की तरह नहीं है यूँ ही नहीं उत्तर प्रदेश में राजनीत के केंद्र में अखिलेश यादव ने इसे चुनावी कैंपेन में हर जगर बोला कि अगर पेपर लीख हुआ साथ लाक बच्चे अग सरकार ऐसी बनी हुई है अंदोलन किये जा रहे हैं विद्यारती सड़क पर उतरने को मजबूर है और पेपर लीख है कभी इलहाबाद की गलियां देखी हैं आपने मैं उस शहर में रहा हूँ और मैंने वहीं रहकर के पढ़ाई की है आज भी कभी मौका मिल है तो एक तो य या वो खुद इतने सक्षम पाते हैं कि वो इलहाबाद, लक्नव, दिल्ली, कोटा, पटना, भुपा, लिंदोर या मुंबई भेज कर पढ़ने को भीज सके हजारों हजार रुपए हर महीने खर्च दे सके दो-चार परसंट भी लोग नहीं है, ऐसे वक्त में कभी उन-दो-चार परसंट लोगों को करीब से देखिएगा, इस देश के वे नौजवान दस बाई-दस के कमरे में बैठ करके, जहां हवा और इंसान के आने का ये कही रास्ता होता है, धूप उन कमरों में नहीं आती, उनमें रह करके, वो दिन राते करके मेहनत करते हैं, अचानक कोई एक्जाम जबाता है, तो परिक्षा जब लीक हो जाए, पेपर रद्ध हो जाएं, तो उनके उन महीनों का हिसाब कौन देगा, वो अगली बार वहां रह पाएंगी या नहीं पाएंगे, अगली बार उस प अपने दोस्त हो जाते हैं, अचानक कोई मंत्री आके कह देता है, कि नहीं सबूत ही नहीं, और प्रधान मंत्री की बात ही क्या करें, उनके उपदेश पर उपदेश कुशल बहुते रहे, एक्जाम प्रोटेक्टेड हपतों हो गए होंगे आप लोग, बताओ इस देश के नौजवानों, क्या आप एक्जाम प्रोटेक्टेड हो गए हों, जाइए कभी इलहबाद के उन गलियों में भूमिये और वहां पर नौजवान आपको यह कहते मिलेगा, कि पहले किसी कम्टेटी एक्जाम की तयारी के लिए प्री मेंस और इंटर्व्यू होता था, ठी अच्छा हो जाए, ताकि उसमें न्याय हो जाए, अच्छानक से किताबों में अंसर गलत हो जाते हैं, सही हो जाते हैं, यह ठीक वैसा ही है, जैसे विश्वद्यालों में कुलपती और प्रिंसिपल बैट करके 32-40 लाख रुपए की बात चाप रुम में सुनाई दे, दिल् गई है, वैसे ही आप इलहाबाद पटना दिल्ली हो की और गलियारों में घूमिएगा, तो आपको पता चलेगा कि सॉलवर गैंग, पेपर लीग गैंग और तमाम तरह की गैंग काम करती है, जो 10 लाख से 50 लाख से की बोली लगाती है, और परिच्छा में पेपर गलवाती मेरे छोटे भाई बहन एक बार बोले थे कि भाईया ऐसे नहीं होगा, तो क्या पैसे दे दें, हमने का पैसे भी कहा है, कैसे दे पाओगी, उनमें से अधिकांश आज भी पेरोजगार है, और आज अगर एक सरकार पेपर अगर न करा पाए, नीट के पेपर के बाद नेट क पेपर भी रद्ध हो जाए, उत्तर प्रदेश में दरजन भर पेपर लीख होने के बाद रद्ध हो जाए, देश का कोई प्रदेश ऐसा न बचा हो, जिसमें इस तरह की कारवाईयां न देखने को में, ऐसे वक्त में ये सवाल कभी अपने आप से पूछेगा, कि जिन बच होगी, कलम और किताब घुलाम होंगे, तो पीढ़ियां ऐसी घुलाम पैदा होंगी, कि उन्हें राजनीत ये अपना भीड की तरह स्तेमाल करते जाए, लाखों करोणों रुपए की कोचिंग का बिजनेस, लाखों करोणों रुपए की सॉलबर गैंग और पेपर लीग का बिजनेस, करोणों अर्बों रुपए की राजनीत के बिजनेस में कांखो जाएगा, एक सिक्षा मंत्री, एक प्रधान मंत्री, एक मुख्य मंत्री, अगले दिन कोई और शिगूफा ऐसा छोड़ देगा, कि आप भी अपने बेटा-बेटी के भविश्य की चिंता में उसी हिंदो मुस्लिम में मजे लेने लगेंगे, इसी लिए राजनीती आपके साथ यह कहान का, और अगर आपके पास ऐसी कहानी आएं तो नीचे कौन बाक्स में बताएए, मेरी फोन करने वाला वो गॉरा गॉलियर का एक कुश्वाहा लड़का, या वो तक्देश का बिन कौन है, और अंत में आपके बच्चों के भविश के साथ न्याय कैसे होगा, अगर इंतिहान ही नहीं होगा, अगर परिक्षा ही नहीं होगी, तो फिरोने नौकरी कैसे मिलेगी, और अगर नौकरी नहीं होगी, तो फिर पीडियों की गुलामी को दूर करने के रास्ते कैसे क्या भारती जंता-पार्टी की सरकार ने उत्तर प्रदेश लेकर के दिल्ली तक में बौर्ड इक्जाम से लेकर के पुलिस भरती से लेकर सिक्षक भरती तक में कोई भी पेपर अगर धन से के चलते और चार-चार लोग दोशी पटना से गिरफतार कर लिए जाएं तो इसका दोशी कौन है इसका जवाब कभी अपने आप से सोच कर मांगेगा कि जो सरकार वीख है उसका सारा पेपर लीख है और अगर यह हो रहा है तो जनता का क्या करते हैं बहुत-बहुत धन्यवा करते हैं बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत